नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बताऊंगा आपको herbalife के जो weight loss product use करते हैं आप, जैसे कि दोस्तों आप ये एफ्रेश ड्रिंक use करते हैं और ये हर herbalife का ये आप प्रोटीन मतलब शेक use करते हैं। इसके अलावा आप यदि प्रोटीन पाउडर use करते हैं तो इनको आपको प्रॉपर कैसे लेना होता है और इससे कैसे आपका वेट लॉस होता है। दोस्तों मेरे बहुत सारे लोग हैं जिनको मैंने ये बताया है और जिनको use कराता हूँ तो उसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट है और एवरेज आप देख सकते हैं मेरे Comment पे भी बहुत सारे लोगों के Comment आते हैं। तो एवरेज जो मैंने अनुभव किया है वो है छः से सात K G weight loss one month में। तो दोस्तों उसका डाइट प्लान बताऊंगा आपको, उसको कैसे use करना है आपको। इसके अलावा बताऊंगा दोस्तों कि किस चीज़ का आपको नहीं उपयोग करना है, तो वीडियो में सारा बताने वाला हूं आपको। उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे दोस्तों। दोस्तों नंबर वन, आप ये फ्रेश एनर्जी ड्रिंक होती है, ये आप कोई से भी फ्लेवर में ले सकते हैं। मैंने सारे फ्लेवर्स के बारे में आपको दूसरे वीडियो में बताया तो रखा है, तो यदि फ्लेवर्स देखने हैं तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना होता है, सुबह जैसे ही आप सोकर उठे खाली पेट, तो आपको क्या करना है, सुबह पानी गुनगुना करना है, उसके अंदर आपको इसकी एक चम्मच, मात्र एक चम्मच आपको डाल लेनी है। इस प्रकार से होता है ये, आप देख सकते हैं। आपको इसकी ऐसे एक चम्मच उसके अंदर डाल लीजिए गुनगुने पानी के अंदर और वो पी लेनी है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कुछ देर बाद यानी कि आधा एक घंटे दो घंटे जब आपका नाश्ते का समय होता है, तो नाश्ते के समय आपको क्या करना होता है, आपको लेना होता है ये ये शेक है, अलग-अलग फ्लेवर में आता है, ये चॉकलेट फ्लेवर में है, अलग-अलग वेनिला फ्लेवर, मैंगो फ्लेवर, आप जो भी अच्छा लगता है वो लीजिए आप। और दोस्तों आपको क्या करना होता है, आपको इसकी आपको तीन चम्मच, तीन चम्मच जो इसकी चम्मच है उसको बिल्कुल मतलब फ्लिंथ, फ्लिंथ पे कर कर आप इसकी तीन चम्मच डाल लीजिए। आपको एक गिलास पानी में लीजिए या उससे थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए एक गिलास से, तो उसको उसकी तीन चम्मच इसकी डालनी है आपको शेक की। इसके अलावा आपको क्या करना है, डेढ़ चम्मच यानी उसकी हाफ, शेक की हाफ प्रोटीन पाउडर की डाल देनी है उसके अंदर डेढ़ चम्मच। वही आपको बिल्कुल फ्लैन फ्लिप फ्लै मतलब फ्लैट करके चम्मच को यानी बिल्कुल एक चम्मच भर लीजिए आप, वैसे ऊपर नहीं रहना चाहिए उसके अंदर ही। और फिर एक चम्मच, फिर आधी चम्मच, ऐसे करके डेढ़ चम्मच आपको ये लेनी है और पानी के अंदर उसमें डाल लीजिए और फिर मिक्सी में उसको तीस से चालीस सेकेंड आप उसको घुमाइए। जब ये अच्छे से घुल जाए उसको आप डाल लीजिए अपने ग्लास में और उसको पी लीजिए आप उसको। दोस्तों आपको क्या करना है, पीने का एक तरीका है विशेष, आप उसको खड़े खड़े नहीं पीना। यदि वेट लॉस के लिए कर रहे हैं तो आपको बैठ के, जैसे मैं बैठा हूँ वैसे ही बैठ कर आसानी से तसल्ली से सिप सिप कर कर पिए। आप ऐसे नहीं कि एकदम से आप उसको पी गए, सिप सिप करके पिए। ये इसका एक तरीका होता है दोस्तों। ये क्या करेगा आपके, यदि आप जो चीज़ आप जैसे नाश्ता करते हैं तो वो स्किप हो जाएगा, उसकी जगह ये खुद आपका एक नाश्ता बनेगा और आपको मल्टी विटामिन्स और मिनरल्स ये सारे इसमें मिलेंगे जो कि इसमें इंग्रेडिएंट है। आप इसके बारे में पूरा देखना चाहें तो इसका वीडियो मैंने सेपरेट बना रखा है जिसमें पूरे इंग्रेडिएंट बता के, तो उसका वीडियो भी आप देख सकते हैं मेरे पुराने वीडियोज़ में और मोस्ट पॉपुलर वीडियोज़ में भी आप देख सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों आपको क्या करना है कि आप जैसे ये खा लें तो आपके जैसे मतलब नाश्ते का हो जाएगा ये पूरा, आपको नाश्ता नहीं करना, ठीक है। और दोस्तों फिर क्या करना है आपको, ये खाने के बाद जैसे आप दोपहर का खाना खाते हैं फिर वो खा लीजिए और उसमें भी लिमिट करिए दोस्तों। जैसे आप मान लीजिए कि ढाई रोटी खाते हैं तो आप उसको कोशिश करिए कि दो में कन्वर्ट करें। पहले टाइम आप दो करिए उसको, धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी, हैबिट। तो दोस्तों उस टाइम आप वो खाना खा लीजिए। फिर क्या करना है, दोपहर के समय, दोपहर के समय आपको लेना है ये एफ्रेश ड्रिंक। दोपहर के जब चाय पीते हैं दोस्तों, सुबह भी आपको चाय नहीं पीनी, चाय की जगह ये लेना है आपको, क्योंकि दोस्तों उससे क्या आपका फैट बहुत ज़्यादा होता है, चाय से बढ़ता है आपके मतलब, और उसमें कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती है, तो वो न लें। और फिर शाम के समय या दोपहर के समय आपको ये लेना है, इसकी दो चम्मच लेनी है, गुनगुने पानी में आप इसकी दो चम्मच डाल लीजिए और इसको पी लीजिए। ये करना है आपको। फिर क्या करना है दोस्तों, आप स्टार्टिंग में पहले मंथ का मैं बता रहा हूँ आपको, नेक्स्ट मंथ जो सेकंड मंथ है उसका अगले वीडियोस में बताऊंगा। तो आपको क्या करना है फिर रात के समय दोस्तों, जब रात का समय हो तो बिल्कुल लाइट लेना है। लाइट में दोस्तों आपको जैसे आप रोटी खाते हैं तो आप कोशिश करिए कि आप दलिया, खिचड़ी या फिर चावल, इन चीज़ों पे आ सके। यदि ऐसा नहीं आते तो आपको क्या करना है, जैसे आप मान लीजिए दो रोटी खाते हैं तो उसको डेढ़ रोटी रोटी कर लीजिए। उसकी जगह आप आधी, आधा जो होता है, आधी रोटी की जगह आप सलाद लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सलाद खाइए, फिर रोटी खाइए। तो दोस्तों आप देखेंगे आपका पेट भी भर जाएगा और कैलोरीज भी अच्छी बर्न होगी। और दोस्तों आप यदि ये चीज़ कर रहे हैं तो इसमें ध्यान रखने वाली बात है कि आप जब भी ये लेवें तो आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ। दोस्तों पानी का एक अलग ही फ़ायदा है, ये क्या है आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएगा, आपके टॉक्सिन्स को मतलब रिमूव करेगा। तो आप पानी लेंगे तो जल्दी वो रिमूव होंगे और उससे आपकी स्किन भी सही रहेगी और दोस्तों इसका अच्छे से फ़ायदा होगा। फिर ऐसे करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, रात को जब सोते समय आपको लाइट खाना लेना है, बिल्कुल लाइट लीजिए और उसके ऊपर आप दूध पीजिए, दूध पी लीजिए। और दोस्तों विशेषकर खा, ख़ास बात यह है कि जब भी यूज़ लें तो आप चीनी मतलब ज़्यादा यूज़ न लें। आप चीनी से क्योंकि कैलोरी बहुत ज़्यादा बढ़ती है और वेट बढ़ाने में वो बहुत ज़्यादा उसका सहयोग रहता है, तो चीनी कम से कम कर दीजिए और डाइट में आप हल्की चीज़ें लीजिए। दोस्तों थोड़ा पहली बार में आपको मुश्किल होगा, लेकिन धीरे धीरे आदत बन जाएगी। और मैं ऐसे भी नहीं बोल रहा कि आपको बहुत ज़्यादा कम करनी है आपको डाइट में, आप आधी रोटी कम करके देखिए और फिर धीरे धीरे आपकी हैबिट में आ जाएगी वो, तो आपको अटपटा सा भी नहीं लगे। तो ये आपके पहले मंथ का रूटीन है, इसके हिसाब से लेंगे। अब नेक्स्ट वीडियोस में मैं सेकंड जो होता है आपके सेकंड मंथ का वो बताऊंगा अगले वीडियोस में। आप पहले मंथ में यदि यूज़ कर रहे हैं स्टार्टिंग में तो ऐसे use करिए। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें क्योंकि दोस्तों इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। यदि आपको कुछ पूछना हो तो Comment में पूछ सकते हैं। हमारे पूरे पुराने वीडियो भी आप विजिट करें, उसमें भी हमने बहुत ही अच्छी तरीके से नॉलेज दी है, प्रोडक्ट के बारे में बताया, उसको और भी पूरी तरीके से जानकारी दी है।
इसके अलावा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। दोस्तों इससे क्या है, आपको हमारे जो अगले वीडियोज़ है उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और दोस्तों हम ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं जो कि प्रॉपर जानकारी के आधार पर होते हैं और जो कि आप खुद Comment में देख सकते हैं कि बहुत लोगों का वेट लॉस होता है इससे। तो एक अच्छी चीज़ है और एक तरीके का न्यूट्रिशन है, तो आप इसका use कर सकते हैं। और दोस्तों यदि परचेस करनी है कोई भी चीज़ आपको तो लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल भी है तो उसको भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबाएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।